नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन पर अकाउंट को क्रिएट करते हैं तब ओटीपी नहीं आता है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन पर अकाउंट को क्रिएट करते हैं तब ओटीपी नहीं आता है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो गाइस, आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की नोटिफिकेशन बार को ओपन करना है। नोटिफिकेशन बार को ओपन करने के बाद कहीं जहाँ पर आपको चेक करना है कि अपने मोबाइल का डाटा बरोबर चल रहा है कि नहीं चल रहा। अगर अपने मोबाइल का डाटा बरोबर नहीं चल रहा है तो कहीं जहाँ पर आपको एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करना है। एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल का डाटा बरोबर चल रहा है, फिर भी अपने मोबाइल पर ओटीपी नहीं आता है। तो गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहाँ पर आपको नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन को अपडेट करना है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपन की जगह पर अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन को अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद भी नारी शक्ति एप्लीकेशन पर ओटीपी नहीं आता है तो गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद गई जहाँ पर आपको ऐप इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐप इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऐप परमिशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऐप परमिशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर जितने भी ऑप्शन रहेंगे उन सब के ऑप्शन के परमिशन को अलाउ करना है। तो गई जहाँ पर मैं लोकेशन के परमिशन को अलाउ करता हूँ। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे की ओर क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर हो चुका है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर करने के बाद नारी शक्ति दूत एप्लीकेशन पर अकाउंट को क्रिएट करते हैं तब ओटीपी आना स्टार्ट हो जाएगा। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना।